इंद्रगढ़ नगर पालिका के कर्मचारियों की लेटलतीफी पर नहीं लग रहा अंकुश, पालिका के जिम्मेदार अधिकारी मौन। इंद्रगढ़ शहर की नगर पालिका में कर्मचारियों पर लेटलतीफी का अंकुश नहीं लगने से पालिका में कर्मचारियों के पहुंचने का कोई समय तय नहीं है, जबकि इंद्रगढ़ नगर पालिका का समय प्रातः साढ़े नौ बजे से छः बजे तक है, लेकिन दस बजे के पहले कोई कर्मचारी पालिका में नज़र नहीं आता। इससे शहर के लोगों को काम करवाने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन जिम्मेदार अधिकारी शायद गहरी नींद में सोए हुए हैं। इंद्रगढ़ नगर पालिका के कर्मचारी दूर दराज से अप डाउन करते हैं, जिससे पालिका में समय पर नहीं पहुंच पाते। नगर पालिका में कर्मचारी शाम को छः बजे से पहले निकल जाते हैं। नगर पालिका में समय पर केवल दो से तीन कर्मचारी ही मिल पाते हैं। पालिका में काम करवाने के लिए लोग चक्कर काटते रहते हैं, लेकिन पालिका में कर्मचारी समय पर नहीं मिलते। इस मामले को लेकर जिम्मेदार अधिकारी बेखबर नजर आ रहे हैं और जब कोई मामला होता है तो प्रशासन फील्ड का नाम लेकर कर्मचारियों का बचाव कर लेते हैं। पालिका में कर्मचारियों की लेटलतीफी के मामले को लेकर संवाददाता Manish Sen ने नगर पालिका चेयरमैन बाबूलाल बैरवा व अधिशासी अधिकारी गोपाल लाल शर्मा को अवगत करवाया। देखते हैं कि इंद्रगढ़ नगर पालिका में संबंधित अधिकारी कर्मचारियों की लेटलतीफी पर अंकुश लगा पाते हैं या नहीं। इस मामले को लेकर बाबूलाल बैरवा चेयरमैन ने बताया कि पालिका में बाहर से आने वाले कर्मचारियों की ट्रेन लेट हो जाने से कभी कभार लेट हो जाते हैं। अगर ऐसा मामला है तो कर्मचारियों की उपस्थिति रजिस्टर चेक किया जाएगा। वहीं नगरपालिका अधिशासी अधिकारी गोपाल लाल शर्मा ने बताया कि कर्मचारियों की लेटलतीफी की सूचना मिली है, जिस पर सभी कर्मचारियों को समय पर आने के लिए पाबंद किया जाएगा। आदेश निकलवा दिए जाएंगे।